इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Prima Medicare जौ घास पाउडर ये चयापचय और पाचन तंत्र के स्वास्थ्य को बढ़ावा देने के लिए जौ घास के साथ तैयार किया गया आहार पूरक है। जौ घास कई पोषक तत्वों का एक अच्छा स्रोत है, जिसमें फाइबर, पॉलीफेनोल्स, फ्लेवोनोइड्स और विटामिन ए, सी और के शामिल हैं। ये रक्त शर्करा के स्तर को कम करने और इंसुलिन संवेदनशीलता में सुधार करने में मदद कर सकता है। ये तेजी से चयापचय को बढ़ावा देने, भूख को नियंत्रित करने और वजन घटाने में सहायता कर सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। 1. यह एक आहार पूरक है जो चयापचय और पाचन तंत्र के स्वास्थ्य को बढ़ावा देता है। 2. ये रक्त शर्करा के स्तर को कम करने और इंसुलिन संवेदनशीलता में सुधार करने में मदद कर सकता है। 3. ये गाउट, गठिया या पाचन तंत्र से जुड़ी सूजन को कम करने में मदद करता है। 4. जौ की घास अतिरिक्त पानी छोड़कर शरीर को डिटॉक्स करती है। 5. ये कैलोरी में कम लेकिन फाइबर में उच्च होता है, जो भूख को नियंत्रित करने और वजन घटाने में सहायता करता है। 6. यह अस्थि खनिज घनत्व को बढ़ाने और स्वस्थ हड्डियों को बढ़ावा देने में मदद करता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।